Aslam o alaikum my YouTube family, welcome to my channel kitchen with Mahi. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। तो जी आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं kachnar keema, जो कि खाने में बहुत टेस्टी और बनाने में बहुत ही आसान है। तो जी बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो जी kachnar keema बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे प्याज, एक बड़ा प्याज, इसको अच्छे से चॉप कर लिया। वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, दो मीडियम साइज़ के टमाटर मेरे पास फ्रीज़ हुए थे इसलिए मैंने इनको अच्छे से ग्राइंड कर लिया। वन कप cooking oil, तीन चॉप की हुई हरी मिर्चें और चॉप किया हुआ हरा धनिया, हाफ कप दही जो basically four to five tablespoon बनता है। मसालों में मैं यहाँ पे ले रही हूँ one tablespoon salt, half tablespoon हल्दी, दो से तीन लौंग और दो बड़ी इलायची। इलायची को हमेशा आपने कूट के ऐड करना है। One tablespoon red chilli powder और हाफ़ लेमन। और यहाँ पे हमने हाफ़ के जी मटन कीमा ली है और हाफ़ के जी ही कचनार ली है। इसको मैंने गर्म पानी में से निकाल लिया था, बॉईल नहीं करना आपने इसको। तो जी अब हम कुकर ले लेंगे और इसमें मटन कीमा ऐड कर देंगे ताकि जो हमारा कीमा है वो अच्छे से गल जाए। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे चॉप किए हुए प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें ऐड कर देंगे और जो हमने टमाटर की प्यूरी बनाई थी वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हमने जो मसाले लिए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। नमक चला गया, हल्दी, red chiili powder और गरम मसाला। और इसमें वन कप पानी डाल के इसको कवर करके दस मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। फ्लेम को ऑन कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम अपने कीमे को दस मिनट तक पकाएंगे। तो जी यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और अपनी कढ़ाई में हम कीमे को निकाल लेंगे। अभी आप ये देख सकते हैं कीमे में से पानी अच्छे से खुश्क नहीं हुआ। मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से मैं कीमे को भून लूँगी। ठीक है, अच्छी तरह से इसका जो पानी जो है वो खुश्क हो जाए। तो ये देखें इसका पानी जो है अच्छी तरह से खुश्क हो गया है। इस पॉइंट पे हम इसमें डालेंगे cooking oil. तो ये मैंने cooking oil one cup cooking oil इसमें ऐड कर दिए और इसकी अच्छे से भुनाई करनी है। अब हमने पाँच से दस मिनट तक इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे।
साथ ही हम इसमें डाल देंगे ग्रीन चिलीज़ और इसको अच्छे से भून लेंगे। ग्रीन चिलीज़ डालने से क्या होता है कि हमारे जो कीमे का टेस्ट होता है वो बहुत ही आउट क्लास हो जाता है। तो इसको हमने हम कीमे को अच्छे से भून लेंगे ताकि कीमा और ऑयल जो हमने इसमें ऐड किया है वो एक जान हो जाए। तो जी हमें पंद्रह मिनट हो गए बुनाई करते हुए। इस पॉइंट पे हम इसमें हाफ़ कप दही ऐड कर देंगे और इसकी बहुत अच्छे से बुनाई करेंगे। ठीक है, दही ऐड करने से हमारे कीमे में एक क्रीमी टेक्सचर आ जाता है और इसका टेस्ट भी बहुत मज़े का हो जाता है। और अक्सर जब हम कीमा बनाते हैं तो उसमें से गोश्त की स्मेल आ रही होती है, तो जब आप दही ऐड करते हैं ना तो इसमें से गोश्त की स्मेल भी ख़त्म हो जाती है। पाँच से दस मिनट तक हम कीमे की भुनाई करेंगे ताकि ऑयल सेपरेट हो जाए। तो जी दस मिनट हो चुके हैं और ऑयल भी सेपरेट हो गया है। इस पॉइंट पे हम कचनार ऐड कर देंगे। हाफ़ के जी कचनार है और हाफ़ के जी ही कीमा है। अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि कचनार और कीमा मिक्स हो जाए अच्छे से। तो ये देखें कचनार और कीमा मिक्स हो गए हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसको 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे दम पे रख देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, अब हम इसमें हाफ़ लेमन ऐड कर देंगे और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप लेमन नहीं ऐड करना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो हमारी कचनार बन के रेडी है, अब हम इसको डिश आउट करेंगे। तो जी माशाअल्लाह कचनार बन के बिल्कुल रेडी है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।